दोस्तों, आप किसी भी बच्चे को पूछ लीजिए, जो भी सात आठ साल का या दस बारह साल का बच्चा होगा, आप उनसे पूछिए कि आप बड़े होके क्या बनना चाहते हैं, तो वो बोलेंगे कि मैं पायलट बनना चाहता हूँ। कोई कहेगा कि मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, इंजीनियर बनना चाहता हूँ, वकील बनना चाहता हूँ, कोई कहेगा कि मैं पुलिस वाला बनना चाहता हूँ और कोई कहेगा कि मैं टीचर बनना चाहता हूँ। कुछ ना कुछ बनने की वो आकांक्षा रखते हैं और सोचते हैं कि हाँ, बड़े होके तो काम करना पड़ेगा, रोजगार ज़रूरी है, जो अच्छा लगेगा वही काम करूंगा। कोई आपको बच्चा ये नहीं कहेगा कि मैं बड़े होके बेरोजगार बनूंगा। लेकिन हमारे देश की असलियत ये है, हमारे देश की असलियत ये है कि आज जो बच्चे हैं, अगर इसी रेट पे हमारे देश में चलता रहा है ना बेरोजगारी, तो 10 में से 4 ऐसे होंगे जो काम ढूंढने जाएंगे या काम करने लायक होंगे, लेकिन उनको नौकरी नहीं मिलेगा। और सबसे ज़्यादा परेशान वो तब होंगे जब वो युवा अवस्था में होंगे, 20 से 24 साल के बीच में। ये एक चौंका देने वाली बात है कि सबसे ज़्यादा बेरोजगारी हमारे देश में उन्हीं के बीच में, यंग लोगों के बीच में। ये पहला चौंका देने वाली बात मैं कह रहा हूँ। और दूसरी जो बात है जो आपको और भी चौंका दे सकती है वो ये है कि जितना आप पढ़ेंगे उतनी कम आपको नौकरी मिलने की चांस है। ग्रेजुएट लोगों में हमारे देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है। इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में, देखते रहिए। तो आज के शो में मैं दो चीज़ देखूंगा, एक है युवा, उनमें कितनी बेरोजगारी है, और मैं इसलिए 20 से 24 साल के लोगों को ले रहा हूं। और दुनिया का अगर मैं औसत ले लूं तो अगर 20 से 24 साल के 100 लोग दुनिया में हैं तो उनमें से सत्तावन ऐसे हैं जो काम ढूंढते हैं। सत्तावन, ये एक आंकड़ा आप अपने दिमाग में रख दीजिए। अगर मैं ऐसा लूं कि शहरों में, मैं शहर पर फोकस कर रहा हूं, और अगर मैं देखूं कि शहर में हमारे देश में जनवरी 2021 में 20 से 24 साल के बीच में हमारे देश में बहुत ज़्यादा लोग नहीं हैं शहरों में, सिर्फ साढ़े चार करोड़ के आसपास लोग हैं, ज़्यादा नहीं है। अगर इनमें से सत्तावन प्रतिशत, जो कि दुनिया का औसत है, मैंने कहा काम ढूंढने वाले लोग होते हैं, तो दो करोड़ आप कह सकते हैं साठ लाख के आसपास, दो करोड़ साठ लाख के आसपास ऐसे लोग होते हैं जो काम ढूंढते हैं, ठीक है। आ, आज हमारे देश में जिसको लेबर फोर्स कहा जाता है, सिर्फ एक करोड़ छप्पन लाख के आसपास है। सिर्फ एक करोड़ छप्पन लाख के आसपास 20 से 24 साल के लोग हैं जो काम ढूंढ रहे हैं इस वक्त एक्टिवली। ऐसे भी लोग हैं, और CMIE ये भी सवाल करता है कि आप काम इस वक्त ढूंढ नहीं रहे हैं, क्योंकि बहुत लोग होते हैं काम ढूंढते ढूंढते थक गए हैं, कहते हैं कि मिलने वाला नहीं है, ढूंढ के क्या करूं। अगर आपको काम दिया जाए तो आप करेंगे? वो कहते हैं हाँ बिल्कुल ज़रूर करेंगे। यानी कि वो विलिंग है, वो करना चाहते हैं, ढूंढ नहीं रहे हैं इस वक्त। ऐसे लोगों को अगर जोड़ा जाए तो एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास आएगा। ठीक है, एक करोड़ सत्तर लाख लोग काम ढूंढ रहे हैं या काम करना चाहते हैं। उनमें से कितने जो 20 से 24 साल के, उनमें से कितनों को नौकरी मिली हुई है? सिर्फ सिर्फ 88 लाख लोगों को। इंटरनेशनल नॉर्म के, इंटरनेशनल औसत लिया जाए तो छियासठ प्रतिशत हमारे देश में 20 से 24 साल के लोग बेरोजगार हैं। वो कोई काम नहीं कर रहे हैं। उनको काम करना चाहिए, ठीक है, काम करना चाहिए, काम ढूंढना चाहिए। इंटरनेशनल औसत लिया जाए तो छियासठ प्रतिशत ऐसे हैं, हर तीन में से दो ऐसा है जो काम नहीं करना चाह कर रहा है, उसको काम करना चाहिए। इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि उनको काम मिलने का कोई चांस नहीं है, उनको नहीं लगता कि उनको काम मिल सकता है, सबसे बड़ा कारण है। इसलिए उन्होंने छोड़ ही दिया काम मिलने का, कोशिश नहीं कर रहे हैं। ऐसे लोग जो आ, हमारे CMIE का डेटा ले लूँ तो ऐसे लोग जो नौकरी करना चाहते हैं या ढूंढ रहे हैं, ठीक है, उनका अगर मैं तादाद ले लूँ, मैंने आपको कहा था कि ऐसे लोग सिर्फ एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास है, इनमें से 48 प्रतिशत ऐसे हैं, लगभग आधे 48 प्रतिशत ऐसे हैं 20 से 24 साल के जिनके पास नौकरी नहीं है। याद रखिए, ये लोग काम ढूंढ रहे हैं और काम करना चाहते हैं, कोई ढूंढ नहीं रहा है, कोई करना, लेकिन करना चाहते हैं। उनमें से 48 प्रतिशत के पास हमारे देश के शहरों में काम नहीं है। मैं ये जनवरी 2021 लेटेस्ट डेटा जो निकला हुआ है उसका कर रहा हूं। आप सोच सकते हैं इसका मतलब क्या है। आप सोचिए कि घर में बैठे हुए हैं और मम्मी पापा पूछ रहे हैं कि बेटे बेटे काम मिला क्या, नौकरी लिया, तो या वो बोल रहे हैं कि नहीं, जहां जहां अप्लाई किया था वो नहीं मिला। तब पापा कहते कि बेटे एक काम कर, थोड़ा सा नीचे कर ले अपनी, तूने जो सोच रखा है ना कि यही वाला नौकरी करूंगा, ये छोड़ दे, कोई दूसरी नौकरी ढूंढ ले। अगर एग्जीक्यूटिव की नौकरी ढूंढ रहा है, नहीं मिल रहा है, तो पीएन की नौकरी कर ले, कितने दिन घर पे बैठे रहेगा। तो ये एक बड़ी बात है कि काम अगर हो भी तो वो लेते नहीं है, क्योंकि वो जो चाहते हैं उन वो उनको नहीं मिलता है। और ये एक, अगर हम देखें, एक बहुत अजीब बात है कि सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी दर यंग लोगों में है। जैसे मैंने आपको कहा, क्या होता है कि जो यंग लोग हैं वो एक तरीके की नौकरी चाहते हैं और वो नहीं मिलता है तो वो नौकरी नहीं लेते। और धीरे धीरे क्या होता है कि जब प्रेशर होता है घर से तो वो अगला नौकरी जो मिल रहा है ले लेते हैं, तो महंगा जो बेरोज़गारी दर है वो घट जाता है। जैसे मैं अगर पूरे देश का डेटा देखूं, पूरे देश का डेटा देखूं और सिर्फ जनवरी नहीं, मैं सितंबर और से दिसंबर 2020 का एक औसत देख रहा हूं, क्योंकि एक महीने का ना देख के हम लोग चार महीने का डेटा ले लेते हैं, ये भी CMIE का है, ये है। पूरे देश का अगर हम देखें, सिर्फ मैं शहरों की बात नहीं कर रहा हूँ, गांव की भी बात कर रहा हूँ। 20 से 24 साल के जो लोग हैं उनमें जो लोग काम ढूंढ रहे या काम करना चाहते हैं उनमें से 45% के पास काम नहीं है, वो बेरोजगार हैं। अगर मैं 25 से 29 साल वालों को देखूंगा देखूं तो वो 14% के पास काम नहीं है। अब आप देखिए कि धीरे धीरे ये घटता जाता है जब तक हम पहुंचेंगे 45 साल के ऊपर जो लोग हैं, ठीक है, धीरे धीरे घटते 45 साल के ऊपर जो लोग हैं उनमें बेरोजगारी दर, जो काम ढूंढ रहे या काम करना चाहता है, 2% है सिर्फ। जितना एज बढ़ता है लोग कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं और जो भी काम मिल रहा है वो ले लेते हैं। अब आप देखिए कि लोग हमारे देश में ग्रेजुएशन क्यों करते हैं। ग्रेजुएशन इसलिए करते हैं क्योंकि कहा जाता है कि ग्रेजुएशन करेंगे तो अच्छा नौकरी मिलेगा, ग्रेजुएशन करोगे तो नौकरी तो मिलना ही है ना। जैसे मैंने आपको कहा, दुनिया भर में जो लोग ग्रेजुएट करते हैं उनमें से कम से कम 70% ऐसे होंगे जो नौकरी ढूंढते हैं। हमारे देश देश में इस वक्त लगभग साढ़े छः करोड़ के आसपास, जनवरी 2021 की डेटा मैं ले रहा हूँ, अर्बन यानी कि शहरों में ग्रेजुएट हैं साढ़े छः करोड़ के आसपास। अगर इनमें से 70% काम ढूंढते तो लगभग चार साढ़े चार करोड़ के आसपास लोग काम ढूंढ रहे होते। लेकिन हमारे देश में असल में तीन करोड़ पैंसठ लाख के आसपास लोग थे जनवरी में, लास्ट सर्वे हुआ, जो काम करना चाहते हैं या काम ढूंढ भी रहे हैं। इनमें से कितनों के पास काम है? सिर्फ तीन करोड़ के पास, सिर्फ तीन करोड़ के पास है। अंतरराष्ट्रीय औसत से अगर मैं देखूं तो ये बेरोजगारी दर बत्तीस परसेंट है। ग्रेजुएट होने के बाद भी ग्रेजुएट होने के बाद भी जितने लोगों को काम मिलना चाहिए उनमें से बत्तीस प्रतिशत के पास काम नहीं है। अगर मैं ये देखूं कि कितने लोग हैं जो काम करना चाहते हैं, ढूंढ नहीं रहे होंगे लेकिन काम करना चाहते हैं, इनको भी मैं इंक्लूड कर लूं तो सत्रह प्रतिशत बेरोजगारी दर है ग्रेजुएट में। ठीक है, ये शहरों की बात कर रहा हूं मैं। तो मैं पूरे देश की जो औसत है, फिर से मैं सिर्फ जनवरी नहीं लूंगा, ये जब मैं पूरे देश की बात कर रहा हूं तो मैं सितंबर से दिसंबर का एवरेज ले रहा हूं 2020 के। तो अगर मैं देखूं कि यहाँ पर जितने लोग काम करना चाहते हैं और काम ढूंढ रहे हैं उनमें अगर मैं बेरोजगारी दर देखूं तो जो लोग बिल्कुल कुछ नहीं पढ़े, कोई पढ़ाई उनकी नहीं है, कोई एजुकेशन नहीं है, उनमें बेरोजगारी दर साढ़े सात प्रतिशत है। ठीक है, जो लोग पांचवी तक पढ़े हैं उनमें बेरोजगारी दर साढ़े चार प्रतिशत के आसपास है। अब जो लोग दसवीं से बारहवीं तक पढ़ चुके हैं, यानी कि हायर सेकेंडरी किया है स्कूल में, बोर्ड ट्वेल्थ का बोर्ड दे चुके हैं या दसवीं के बाद बारहवीं के बीच में छोड़ गए, उनमें बेरोजगारी दर कितना है? उनमें बेरोजगारी दर है पंद्रह प्रतिशत। यानी सौ ऐसे लोग जो काम करना चाहते हैं, काम मिल गया तो करेंगे या ढूंढ रहे हैं, उनमें से पंद्रह के पास काम नहीं है। ये दुनिया में कहीं पे भी आप देखिए तो ये बहुत ही बुरा नंबर है। अब मैं लेता हूं ग्रेजुएट एंड अबव, जो लोग ग्रेजुएशन कर चुके हैं या उससे ज़्यादा, इनमें से कितने लोगों के पास काम नहीं है? इनमें से 25 प्रतिशत से ज़्यादा लोगों के पास इस वक्त काम नहीं है, जो काम करना चाहते हैं या काम ढूंढ रहे हैं। यानी में से चार में से एक ग्रेजुएट के पास इस वक्त काम नहीं है। ये है हमारे देश की स्थिति और आप समझ लीजिए कि ऐसी स्थिति में क्या हो सकता है, किस तरीके से एक पूरे समाज में एक विष फैल सकता है। खैर, असली एक तरीके से आप कह सकते हैं अच्छी बात है। अभी अभी ट्रेंड हुआ था रोजगार दो मोदी सरकार या रोजगार दो मोदी जी, उसमें एक चीज़ जो लोग हैं जो ये ट्रेंड करवा रहे थे, उन्होंने कहा कि हम पॉलिटिकल कोई वो नहीं करना करना चाहते हैं। इनमें से बहुत हैं जो बीजेपी के सपोर्टर है, बीजेपी को वोट देंगे, लेकिन वो भी मानते हैं कि नौकरी ज़रूरी है, रोज़गार ज़रूरी है और आज ये एक बड़ा प्रॉब्लम है। आज का एपिसोड यहीं तक।